हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बनाएँगे सालों साल चलने वाला लाल मिर्ची का स्वादिष्ट अचार। तो आइए शुरू करते हैं रेसिपी। सबसे पहले हमें लाल मिर्च को अच्छी तरीके से धुलना है और इसे धूप में सुखाना है। इसे हमें एक दो घंटे के लिए ही धूप में सुखाना है, तब तक जब तक इसका पानी न सूख जाए। मैंने इन मिर्चों को सुखा लिया है। अब इन मिर्चे के डंठल को हम चाकू से काट लेंगे और इसके बीज को निकाल कर अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे और इसे अच्छी तरीके से खाली करना है ताकि इसमें मसाले भर सकें। आप किसी स्टिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इन बीज को निकालने के लिए। मिर्च को खाली करने के बाद अब हम तैयार कर लेते हैं मसाले। मसालों में हमने लिया है धनिया, सौंफ, जीरा, मेथी, राई, लाल मिर्च, मंगरेल, अमचूर, हल्दी और नमक। अब इन मसालों को हमें एक एक करके भूनना है। ध्यान रहे, हम मंगरेल को छोड़कर बाकी सभी मसालों को भूनेंगे, पर मंगरेल को हम नहीं भूनेंगे क्योंकि मंगरेल भूनने से अचार का स्वाद कड़वा हो सकता है। तो यहाँ मैंने सभी मसालों को अलग-अलग भून लिया है। मंगरेल छोड़कर सभी मसालों को मैंने मिक्सी में पीस लिया है। अब इन मसालों में हम मंगरेल, अमचूर, हल्दी और नमक मिला देंगे और ये जो लाल मिर्च के बीज मिर्चों से हमने निकाला था वो भी हम इसमें मिला देंगे। तेल को मैंने गरम कर लिया है और तेल को भी हम जब ठंडा हो जाए तो इन मसालों में मिलाकर सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अब हमारा मसाला तैयार है भरने के लिए। तो अब इन मसालों को हम मिर्चे में भरेंगे। यहाँ मैं इसे इन मसालों को मिर्चे में भर रही हूँ। इसे हम हाथों की सहायता से दबा के अच्छी तरीके से भरेंगे ताकि ये नीचे तक भी अच्छे से फिल हो जाए। अब इन मिर्चों को एक डिब्बे में भर लिया है और थोड़ा तेल डाला है। ध्यान रहे शुरुआत में हम थोड़ा ही तेल डालेंगे ताकि मिर्चें अच्छी तरीके से गल जाए। और अब हम इसे डेली धूप में रखेंगे और आठ से दस दिनों में तैयार हो जाएगा हमारा स्वादिष्ट lalmirchkaachar। दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा।